नमस्कार दोस्तों आप सबी का हादिक स्वागत हैं 18 माई 2018 के RPSC Only Channel के स्टेली नुज़ पेपर एनालेसिस में तो आए दोस्तों सुरुवात करते हैं 18 माई 2018 के स्टेली नुज़ पेपर एनालेसिस की दोस्तों सबसे पहले जिस कबर पर हम डिस्कुस करेंगे वह समझ्जज थेए B.S. जडी रुपा से समझ्जज थेए दोस्तों पस्टेली पे क्रिशन पूछे जाते हैं हमने अप्रेल माई के पस्टेली निज़ को लेकर भी डिस्कुस किया है तो जो B.S. जडी रूपा साब है, उन्होंने करनाटक के 23 वे CM के रूप में कलसपत ले ली और वो 30 वी बार करनाटक के CM चुने गए हैं फोड़ा सा करनाटक विदानसभा चुनाओ के बारे में भी जान लेते हैं तो 222 विदानसभा के सीटों के चुना हुए जिसमें B.G.P. को 104 सीटे मिली और सिंगर लाजस्ट पार्टी की तोरपर उबरी और राजिपाल महुदा ने उन्हें पहले बहमुद सिद करने का अउसर दिया और B.S. जो यडी रुपा है वो C.M.P. के कैंडिडेट बने और C.M.P. की सपत लिए खेर जो कनाटक में अभी इलेक्शन हुए और उसके बाद जो सरकार के गटन हुआ और बहमुद परेक्शन की विदान सबा में कवाया चल रही है उसको लेकर एक कानून सुरक्यों माया है दल बदल कानून जिसका जिक्र आज के राजिस्तान पत्रिका में भी था थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं दल बदल कानून है वो बारत में मूल सविदान में सामिल नहीं था 52 सविदान ससे 52 वे Constitutional Abundment के द्वारा 1985 में इसे बारते सविदान में सामिल किया गया इसे दसवी अनुष सुची में सामिल किया गया दल बदल जो ये कानून था एंटी डिफेक्शन लो था इसके तरफ जो भी सुने जाते हैं MLA या MPEG उनको कुछ आधारों के आधार पर अयूगी अकोसित किया जा सकता था ये जान लेते हैं कि वो आधार कौन कौन से थे जिनके आधार पर उने अयूगी कोसित किया जा सकता था यदि कोई निर्वाच्य सदशियर ये जान रखे कि इपाड़ने स्वेच्छा से स्वेच्छा से किसी राध्यतिक दल की सदेशिता छोड़ देता है कहने का मतलब है कि कौंग्रेस से कोई MLA चुना गया सपोर्च कर लो वो अपनी इच्छा से अगर किसी कौंग्रेस की मेंबर्सिप छोड़ देता है तो वो एंटी डिफेक्शन लोग के दाइरे में आ जाएगा और उसकी मेंबर्सिप जो है वो रद कर दी जाएगी एक तो यह दूसरा यदि कोई निर्दल ये सदशिय निर्दल ये सदशिय किसी राध्यतिक दल में सामिल हो जाता है कहने का मतलब जिसकी करनाटक विजान से बचनाओ का योदान लेते हैं जो निर्दल ये हैं, इन्डेपिडेंट केडिडेट हैं, उनका इलेक्टेड हुए हैं तो उनमें से अगर कोई किसी विजेपी में सामिल हो जाता है, कॉंग्रिस में सामिल हो जाता है तो फिर उसकी मेंबर से भी रज़ करती जाएगी इस एंटी डिफेक्शन लोग के था या पिर क्या होता है, यदि किसी सद्शे द्वारा सद्धन में पार्टी के पक्स के विपरित वोट दिया जाता है अब क्या होता है, एक आपने सब सुना होगा, विप, कॉंग्रिस ने विप चारी किया, विजेपी ने विप चारी किया सब पोर्च कर लूँ का नाटक विदास्वाचनाव में बहुमत परिक्शन चल रहा है और Congress ने विहिप जारी कर दिया कि हमारे party के जिसने भी ML हैं वो Congress के पक्स में वोट देंगे और उस situation में Congress के पक्स में वोट नहीं देखकर वो विजेपी के पक्स में वोट देंगे तो भी उनकी मेंबर से प्रद हो जाएगी इस Anti-Defection Law के था इसके अलावा यदि कोई सदश्य स्वयम को वोटिंग से अलग रखता है अब यह भी चरचार चल रहे हैं कि करनाटक में वोटिंग में सामीली नहीं हो तो भी उनकी मेंबर से प्रद हो सकती है Anti-Defection Law के था जाने कि आप बहमोद प्रद के दिन जो कह सकते हैं बहमोद प्रद के दिन जो कह सकते हैं बहमोद प्रद के विस्वास मद प्रद के उता है उस दिन आप सदन में उपस्तिती नहीं हो तो भी Anti-Defection Law के दाएरे में आप आ जाओगे कि के ये प्रदान था इसके अलावा जो 1985 में बावने से विदान से सदन द्वारा दल विरोदी जो Anti-Defection Law लाया गया कि के उसमें ये भी प्रदान था कि छह महिने की समापति के बाद यदि कोई मनोनिस सदस्य किसी राज दल में सामिल हो जाता है तो भी उसकी membership रद हो जाएगी सदन में कुछ सदस्य मनोनिस भी होते हैं जैसे विदान सभा में जो राजजी पाल है वो एक एगलो इंडियन को कर सकता है और अपने लोगसुभा अपने लोगसुभा में भी बहुत सदुश्य जो 12 सदुश्य ह्मनननित होते हैं तो अगर जिस्से ön की तंदूल करें ठीके उनकोोई मनननित किया गया था वो अगर श्य मैने के स्टमापति के बाद अगर कोई किसे पाल्टिक हो जाते इसे प्रवावी हो गया था शभर किसी पार्टी के एक पोड़ी की से अलग हो जाते हैं और उसके बाद किसी पोड़ी के सामिल हो जाते हैं तो उनकी clicks रत नहीं होगी यह जा हो रहाद हो दल बतल दल रही माना जाएग यह जहे लेकिन इस प्रावदान के कारण जो इंदल परियोतन जो कानून ने जिस उदेशय से लाए गया था कि जो बारतिया रात नेती में आयराम गयराम की संस्कतिया आ चुकी है उसको समाप किया जाए तो उस उदेशय को में संपल नहीं हो पा रहे थे तो एकराणवा सविदान सं नहीं हो जाते हैं तो भी उनकी मेंबरसीप रध हो सकती हैं लेकिन एक मज़गी बात ये है कौन सा जल परियुदतन सही है कौन सा गल्त है यह तय करेगा विजानसभा के केस में लोग संभा स्पिकर यानि कि कहने का मतलब इनमें भी मनना नहीं चल सकती है जैसे कि करके विजयन से उब क tribality के कि लोग से एट पूचा जा सकता है कि फोडा सामने दलपर्राइन कानून के बारे में बैसिके जाना महिं से पुळा जा सकता है प्री में भी पुचा जा सकता हैँ ख्यार बाते हैं अग्री निज स्लाइट पर यहां हम सबसे बात करेंगे दनुस के बारे में जो defense technology है हमारे syllabus में है दनुस के क्या है ये देख लेता है दनुस एक स्वदेस निरमित तौप है क्या है तौप है वो भी स्वदेस में निरमित है और अब इसकी समताओं की बात करें तो ये 40 किलो मिटर तक बार कर सकती है ये electronic system प्रनाली पर आजारीत है यानि कि एक मिनिट में ये 4-6 जो गोले हैं वो दाज सकती है electronic तरीके से और ये दनुस जो ये तोफ है ये पाहड और जो रेकिस्तान उसे कहीं पर भी त्यानात किया जा सकता है तो दनुस क्या है एक तोफ है ये हमें पता होना चाहिए नाग है वो भी एक तोफ है एंटी कह सकते हैं मिसाइल टैंक है सोरी ना के वो एंटी मिसाइल टैंक है और जो तनुस है वो एक टॉप है यह हमें थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए है रातेंं अन्य नोच पर यह समुजिते है अतन शे है अतन आल से एस हमने गला कैसर से वो से के तैनल है नडे और नटी है उसको पैट्रहल होते है उनमें 10 पीशटि स्वेश तक आप एफिया आणी अ तो आफिया शकलते हैं defend क्यों मिलाते हैं एक तो जो फॉरेंड करेंसी है उसकी बच्चत होती है दूसरा क्या होता है कि पैट्रोल से पॉलिशन जाज़ा होता है और अगर एथेल अलकॉल उसमें मिला जेते हैं तो पॉलिशन कम हो जाता है आज़बाद में 10% की अनुमोती है एवन देन अमेरिका तक भी इस मिलाते है और अमेरिका तो 25% तक पैट्रोल पे यह मिलाता है और एथेल्ओल जो है उसको पैट्रोल मिल्स से दो फाइदा भी होता है और एकॉनोम्य में फाइदा होता है कि किस्तानों को भी एक्स्टा बनेगी ठीक है वो तो है इस सुगर मेल्स को बेचेंगे इस सुगर बनेगी उससे लेकिन जो ऐसी लाकॉल गवर्मेंट को बेच कर गवर्मेंट किसानों को उन पचास रुपे देर की लगपक्ष एक लिटर के तो उससे भी उनको फाइदा होता है यह थोड़ा सा जान लिया क्यार अग्ली नूच पर आते हैं समद्धी सिपी जोसी सुट्कियों में थे आज की पेपर में सिपी जोसी राजस्तान किरगेट एट एस्टोशेशन के वर्तमान में अध्यक्ष हैं तो यह हमें पता होना चाहिए सिपी जोसी कॉंग्रिस के बहुत बड़े लिडर भी रह अग्ली नूच पर आते हैं यह समद्धित हैं अभिताफ कांग निंति आयो के सीओ है चीफ एजुकेटिव ऑफिशर तो यह थोड़ा भी पता होना चाहिए निंति आयो का गटन हुआ था वह एक जन्वरी एक एक दोजार पंदरा में हुआ था इसका गटन हुआ था एक जन्वरी दोजार पंदरा को के अगली नूच पर आते हैं यह समझते हैं अमेरिका से अमेरिका दो का पहले भी सुख्यों में रहा है अमेरिका सुर्कियों में क्यों रहा है कि अमेरिका ने हाली में भारती मुद्रा रुपे को निकरानी सुची में डाल दिया है अब अमेरिका वापस सुर्कियों में कि अमेरिका में हाली में जो खेल सटे बाची है उसको कानूनी मानिता दे दी गई अभी एक का आप विग्यापन देख रहे होंगे ट्यू अगर पर ड्रीम 11 जो IPL चल रहा है ड्रीम 11 तो ड्रीम 11 भी एक तरह की सटे बाजी है हालाएं कि टेक्निकल यह सटे बाजी नहीं है लेकिन एक तरह की यह सटे बाजी है खेर आते हैं अगली नूच पर यह समझेते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच रेलेस्टन से थोड़ा सा एक डेवलोप्मेंट नूच है अभी नूच मनी नहीं लेकिन थोड़ा सा ध्यान में होना चाहिए पाकिस्तान में सता के आपको पता हैं दो इस्तम हैं एक तो है पाक सेना और एक है पाकिस्तान की गौर्णमेंट पाक सेना वह आमिसा से डॉमिनेंट रही है उनका मजबूत रोल रहा है पाकिस्तान सेना ने इच्छा ज़ता ही है कि वो बारस से बातजित करना चाहती है, थोड़ी से न्यूज है, हमें पता होना चाहिए, तो दोस्तों इसी के साथ 18 माई 2088 का डेली न्यूज का डेली न्यूज क्वेपर एनालिस से सेंज समात होता है, इसको सुनने के लिए आप स